दोस्तों कैसे हो आप लोग आप लोगों का हमारे यूटूब चैनल क्लाइमेक्स एकेडमी छतरपुर में हारदी स्वागत है आज हम आपको नंबर सिस्टम पर ही विविद पार्ट टू पढ़ाएंगे जिसमें हम आपको दस कोशन पढ़ाएंगे पांच प्रकार की होंगे इंपोर्टेंट है आप लोग ध्यान से पढ़िएगा चलिए स्टार्ट करें देखेंगे टाइप सिक्स में पहला कोशन क्या कह रहा है एक बेसबॉल टीम में नौ खिलाडी हैं एक गेम जीतने के बाद प्रते खिलाडी ने एक दूसरे से केवल एक बार हाथ मिलाया तो ब माद्यम से समझेंगे जैसे हम किसी पार्टी में गए हमारा मित्र मिला तो हम उससे हाथ मिलाएंगे तो हाथ कितनी बार मिलेगा एक बार हाथ मिलाएंगे अब यह मत कहना कि दो हाथ मिले तो हाथ को जब एक बार मिलाएंगे तब ही वो एक बार मिलाया माना जाएगा अब से बात करें एक एक्जामपल के माध्यम से आपको बताते हैं कि तीन बैक्ती जब आपस में मिले तो कितनी बार हाथ मिलाया जाएगा तो देखेंगे यह पहला बैक्ती इस से हाथ मिलाएगा और यह बैक्ती इस से हाथ मिलाएगा तो कितनी बार हाथ मिलाया जाएगा तीन बा हाथ मिलाएगा और पहला वैक्ति इस से हाथ मिलाएगा अब देखो यह वैक्ति किस से हाथ मिलाएगा इस से हाथ मिलाएगा और इस से हाथ मिलाएगा अब देखेंगे यह वैक्ति किस से हाथ मिला लेगा इस से हाथ मिला लेगा तो देखेंगे हाथ कुल कितनी बार मिला हाथ मिला 6 बार जैसे आपका कोशन आ जाएगा कि 50 बेक्ती हैं तो कुल कितनी बार हाथ मिलाए जाएंगे तो आप इसको ऐसे जोड़कर नहीं लगा सकते तो देखो हम आपको बताती है कि जो हाथ मिलाने वाला कोशन है उसको अपन किस प्रकार से करेंगे देखेंगे हाथ मिलाने का एक फार्मूला होता है हाथ मिलाने का फार्मूला हाथ मिलाने का सूत्र यहां से ध्यान से देखेंगे हाथ मिलाने का सूत्र क्या होता है n n-1 divide by 2 जहाँ n बराबर क्या है n बराबर है number of person यानी ब्यक्तियों की संख्या N बराबर क्या है आपका number of person यानी ब्यक्तियों की संख्या कहे तो खिलाणियों की संख्या देखेंगे इस सवाल में N का मान कितना दिया गया है तो baseball team में कितने player है 9 player है तो N का मान आ जाएगा 9, अब देखू को 36 कुल कितनी बार हाथ मिलाया जाएगा 36 बार हाथ मिलाया जाएगा तो आपका अतिति अन सभी अतितियों से सिर्फ एक बार हाथ मिलाता है यदि कुल 120 बार हाथ मिलाए गए होँ तो बताइए समा रोह में कितने अतिति थे बहुत ही अच्छा कोशन है देखेंगे अभी तक आपको पिछले सवाल में बैक्ती दिया होता था हाथ कितनी बार मिलाए तो विक्तियों की संख्या पूची है तो इसको हम लोग दो तरीके से question को बना सकते हैं ध्यान से देखेंगे वो दोनों तरीका काउन से होंगे? option method देखेंगे विकल्प method तो कोई भी question हो आपको विकल्प method से बहुत आसानी से लगा लेना होता है तो विकल्प पहला देखेंगे विकल्प पहला में n बराबर कितना दिया गया है? 15 दिया गया है अगर देख्तियों की संख्या 15 होगी और हाथ 120 बार मिलेगा तो यह सही होगा तो यहाँ से देखेंगे उसी फार्मूले से n यानि 15 n-1 यानि 15 में एक कम कर देंगे और दो का भाग देंगे दो का भाग देंगे 15 14 में 7 आ जाएगा और 15 सत्य कितना आ जाएगा 105 आ जाएगा बलकि हमारा हाथ कितनी बार मिला है 120 बार इसका मतलब यह क्या है आपका उप्शन? गलत है यह उप्शन सही नहीं है चलिए अब देखो हम बात करते हैं बी नमबर के आपसर की इसमें n बराबर कितना दिया गया है 16 तो फार्मूला होता है आपका n यानि 16 n-1 यानि 15 और डिवाइड वाई 2 तो देखेंगे 2 का भाग 16 में देंगे तो आ जाएगा 8 और 8 का जब 15 से बुणा कराएंगे तो 15 ठेक 120 तो कितनी बार हाथ मिलाया गया 120 बार हाथ मिलाया गया और सवाल में आपका दिया गया है कि 120 बार हाथ मिलाया गया तो आपका option कहुंचा सही है option सही है अब ध्यान से देखेंगे इस सवाल का दूसरा मेथर्ड भी होता है दूसरा मेथर्ड ध्यान से देखेंगे अभी आपको बताया था हाथ मिलाने का formula क्या होता है n n-1 divide by 2 और बराबर अब हाथ कितनी बार मिलाये गई है 120 बार तो 120 दिया जाएगा अब यहाँ से आप गुणा कराएंगे तो यहाँ जाएगा n-n बराबर कितना 120 और गुणा कितना 2 तो कितना हो जाएगा 240 तो यहाँ से देखेंगे n-n कितना 240 बराबर 0 इसको बना लेंगे question number ध्यान से देखेंगे यह आपका बन जाएगा दुईघास समीकण competition में solve नहीं किया जाता इसमें आपका answer बहुत lengthy हो जाएगा तो यहाँ से देखेंगे हम n बराबर अगर 16 रख देंगे तो यह समीकण को संतोष्ट कर देगा lhs बराबर rhs हो जाएगा तो सही है देखो यहाँ से रखेंगे तो n स्क्वेर 16 का स्क्वेर 256 माइनस 16 माइनस 244 यह जोड़ देगे तो हो जाएगा 256 256 0 n का मान कितना सही हो जाएगा 16 सही हो जाएगा उमीद है आपको यह question समझ में आ गया होगा चलिए type second में पहला question देखते हैं बहुत ही अच्छा question है एंटी पीसी 2016 में आया हुआ question है दो क्रमागत बिशन संख्याओं का गुड़न फल 399 है तो इन में छोटी संख्या ग्याद करें ऐसे question को हम object से लगाते हैं बहुत ही अच्छा question है option क्या है 17, 19, 21 और 23 देखेंगे किन दो संख्याओं का गुड़न फल 9 कब आएगा जब 19 का 21 से गुड़न हो जाएगा तो क्या आजाएगा आपका 9 आजाएगा तो गुड़न कराएंगे तो क्या होगा 19 का मौनीस की 9 हाँसे लगा 1 19, 28, 49 तो कितना आजाएगा 399 आपको दिया गया है कितना आया है 399 तो आपसे कोश्चन में पूचा है कि छोटी संख्या काउंसी है तो देखेंगे छोटी संख्या काउंसी है इन दोनों में 19 है तो आपका आंसर काउंसा सही है B नंबर का सही है उम्मीद है आपको एक कोश्चन समझ में आया होगा चलिए अगला कोशन देखते हैं लगातार दो समसंख्याओं का गुड़न फल 168 है तो संख्याओं का योगफल ग्याद करें बहुत ही अच्छा कोशन है तो यहां से देखेंगे और दिमाग लगाएंगे कि किन दो लगातार समसंख्याओं का गुड़न फल 167 है इसका मतलब लास्ट में आठाया है और उनका योगफल आपके ओप्शन में दिया गया है 20, 22, 24 और 26 तो देखो किन दो लगातार समसंख्याओं होंगी तो यहां से देखेंगे हमको पता है कि 12 का जब 14 से गुड़न कराएंगे तभी जाके हमारा क्या आएगा आठ आएगा तो यहां से देखोंगे चवदा दूनी कितना हो जाएगा 28 हांसिल कितना आया 2 और 14 और 2 कितना हो जाएगा 168 यानि हमारी संख्याओं क्या होंगी 14 और 16 तो यहां से देखेंगे 12 और 14 तो यहां से देखेंगे 12 धन 14 बराबर कितना हो जाएगा 26 हो जाएगा यानि देखेंगे तो option काउंसा सही होगा आपका 26 option number D आपका right answer है अब देखेंगे tight third में बहुत ही अच्छा question है tight third का पहला question ध्यान से देखेंगे यदि राम स्याम को एक आम दे देता है तो दोनों के पास बराबर आम हो जाते हैं लेकिन यदि स्याम राम को एक आम दे देता है तो राम के पास स्याम से तीन गुने आम हो जाते हैं उनके पास आमों की संख्या ग्यात करें तो बहुत ही अच्छा कोशन है इस कोशन को हम दो मैथड से बताएंगे मैथड नम्मर पहला जो आपका आपसन मैथड होगा तो देखेंगे आपसन मैथड बहुत ही अच्छा होता है तो यहां से देखेंगे हम आपसन चेक करेंगे और जो हमारा आपसन मैच करेंगा वही हमा प्षार आंसर होगा तो देखो राम और स्याम तो ओप्षन आपका कौंसर दिया गया है पहला ओप्षन पहले में क्या दिया गया है धियान से देखेंगे चार और पांच देखो चार और पांच सवाल में आपको क्या बोला है कि राम स्याम को एक आम दे देता है अब देखो पहली कंडिशन क्या कहा है कि राम स्याम को एक आम दे देता है राम देखो स्याम को एक आम दे देगा तो इसके पास कितने आम हो जाएंगे इसके पास आम हो जाएंगे 6 और इसके पास एक कम हो जाएगा तो कितने हो जाएंगे 3 जो कि आपका option क्या है गलत है क्योंकि राम जब स्याम को एक आम देगा दोनों के पास बराबर हो जाना चाहिए था तो ये आपका answer पहला जो क्या हो गया गलत हो गया अब चलिए हैं option दूसर रखते हैं 5 और 7 यहां ध्यान से देखेंगे कि राम अगर स्याम को एक आम देदेगा तो 5 है एक कम हो जाएगा यहां पहुच जाएगा तो हो जाएगा 8 और एक घर जाएगा तो कितना 4 देखो अभी भी बराबर नहीं हुए तो यह भी क्या है आपका option गलत है अब देखेंगे option चेक करेंगे थर्ड नंबर का इसके राम के पास माल लिए 5 आम है स्याम के पास 3 आम है अगर यहां देदेंगे तो 5 में एक कम हो जाएगा 4 हो जाएगा और 4 हो जाएगा एक कम हो जाएगा तो कि की condition first है फॉलो कर रही है यारे ये answer क्या है सही है अब देखेंगे क्या दूसरी भी condition फॉलो कर रही है की नहीं कर रही है अब देखेंगे क्या कह रहा है कि स्याम अगर राम को एक आम दे देता है तो यहां से देखेंगे स्याम अगर राम को एक आम देदेगा तो इसके पास कितने हो जाएंगे 6 और इसके पास कितने हो जाएंगे 2 तो कह रहा है कि स्याम अगर राम को एक आम देदेता है तो राम के पास स्याम से 3 गुने आम हो जाते हैं क्या 3 गुने हो रहे हैं क्या बिलकुल वो भी रही है ये देखो तीन गुना हो गया तो ये भी condition solve हो रही है यानि आपका option काउंचा सही है option number सही है c 5 और 3 अब देखेंगे ध्यान से इस question को लगाने का method अगर लगाएंगे तो कैसा लगेगा तो हमने क्या किया राम के पास आमों की संख्या मान लिया x और स्याम के पास आमों की संख्या मान लिया y अब देखो पहली condition क्या कह रहा है राम अगर स्याम को एक आम देदे अगर राम यहाँ देखो स्याम को एक आम देदेगा तो इसके पास एक आम क्या हो जाएगा कम है और और स्याम के पास एक आम क्या हो जाएगा आपका अधिक हो जाएगा अब इस equation को हम solve कर लेंगे तो x यहां आ जाएगा y- का अब देखेंगे एक वहाँ जाएगा तो जुड़ जाएगा दो यह हो जाएगा आपका equation number पहला अब देखो सवाल में क्या बोला है कि दूसरी condition क्या बोला है कि स्याम अगर राम को एक आम देदेगा तो देखो स्याम अगर राम को एक आम देदेगा तो राम के पास एक आम क्या हो जाएगा ज्यादा और स्याम के पास एक आम क्या हो जाएगा कम हो जाएगा सवाल ध्यान से देखेंगे बोला क्या है कि स्याम अगर राम को ए का गुणा करा देंगे तीन का गुणा करा देंगे अब देखो यहां से कराएंगे तो यहां जाएगा x प्लस 1 बराबर 3y माइनस का 3 तो यहां से देखेंगे x माइनस 3y यहां जाएगा तो माइनस 1 हो जाएगा तो यह हो जाएगा माइनस का 4 इसको बना देंगे question number second ये दो आपके रैखेक समीकड़ा बन गए इनको आपको solve कर लेना है तो यहाँ से देखेंगे x minus y बराबर 2 यहाँ से आजाएगा x minus का 3y बराबर minus का 4 तो यहाँ से देखेंगे अपनको पता है कि घटाने पर नीचे की संख्या के चिन बदल जाते हैं तो यह कर जाएगा यहाँ आजाएगा 2y बराबर 6 तो y का मान आजाएगा 3 और इसको देखो y का मान मतलब स्याम के पास कितने आम होगा इस्याम के पास 3 आम है अब आप समीकड़ा फष्ट में रख दो तो 3 और 2 5 तो x का मान कितना आजाएगा 5 आजाएगा चलिए दूसरा कोशन देखेंगे भहुत ही अच्छा कोशन है दो परिछा कच पी और क्यूं है यदि 10 विद्यार्थियों को पी से क्यूं में भेज दिया जाए तो दोनों कच्छा में विद्यार्थियों की संख्या समान हो जाती है यदि 20 विद्यार्थियों को क्यूं से पी में भेज दिया जाए तो पी के पास विद्यार्थियों की संख्या क्यूं की संख्या से दोगुनी हो जाती है पी और क्यूं के पास बिद्यार्तियों की संख्या बताईए तो देखो इसको भी हम लोग दो मैथ़ड से कर सकते हैं मगर आपको हम इसमें simple मैथ़ड बताएंगे optional मैथ़ड देखेंगे विकल्प मैथ़ड क्या विकल्प पहला हमारा सही है यहां से चेक करेंगे P और Q तो देखेंगे ध्यान से बिकल्प पहले में बिकल्प पहला दियागा है आपका 60 और 40 अब देखेंगे पहली कंडिशन क्या कह रही है पहली कंडिशन देखेंगे P अगर Q को एक जो P 10 कच P से Q में 10 लोग चले जाएंगे तो इनके पास कितना हो जाएगा 50 और यह 10 कम हो जाएगे तो 50 यानि यह क्या है आपका सही है अब देखो सवाल में क्या बोला है कि क्यूँके अगर 20 बिद्यार्ती P में चले जाएं तो देखो यहां से 20 चले जाएगे तो यह कितना हो जाएगा सेकेंड कंडिशन देखेंगे यह हो जाएगा आपका 80 और यह हो जाएगा 20 तो देखेंगे कि सवाल में बोला है कि दो गुना होना चाहिए यह तो कितना हो गया तीन गुना हो गया यानि option A आपका गलत है दो गुना होना चाहिए था इसमें तो चाहर गुना हो गए 20 चो को 80 अब देखेंगे आप option B में चेक करेंगे option B आपका दिया गया है 70 और 50 तो यहां से देखेंगे P के पास 70 Q के पास 50 तो देखेंगे पहली condition फस्ट कंडिशन क्या कह रहा है कि P Q को 10 बिद्यारती दे देता है यानि P से Q में 10 चले जाएंगे तो यह हो जाएगा 60 और यहां कितना हो जाएगा 60 यानि पहली condition तो यह भी follow कर रहा है अब देखेंगे condition second क्या कह रहा है कि Q से P में कितने चले जाएंगे 20 तो देखो यहां से 20 चले जाएंगे तो यह कितना हो जाएगा ये भी गलत, अब देखेंगे हम चेक करेंगे आपका option number c p के पास देखेंगे और q के पास देखेंगे, तो देखेंगे p के पास कितने हैं आपके 100, और q के पास कितने हैं, 80, तो देखेंगे ध्यान से कि अगर 10 यहाँ चला जाए, फस्ट condition में तो 10 यहां चला जाएगा तो यह हो जाएगा 90 और यह भी हो जाएगा 90 तो आपका first condition सही है अब देखेंगे second condition लगाएं तो क्या हो रहा है ध्यान से देखेंगे second condition में तो अगर 20 यहां चले जाएगे तो यह हो जाएगा आपका 120 और ये हो जाएगा 60 जो कि आपको देख रहा है ये क्या है दो गुना है तो ये भी आपका सही है तो इस परकार से आपने देखा कि जहां दोनों कंडिशन फॉलो करे वही आंसर सही होगा तो दोनों कंडिशन फॉलो कर रहा है C तो ये आपका अंसर सही है चलिए अब देखते हैं टाइप 9 का कोशन बहुत ही अच्छा कोशन है ध्यान से देखेंगे एक गेंद जमीन पर टपा खाकर अपनी पूर्वी की उँचाई का 3 बटे 4 उँची उठ जाती है यदि गेंद को 32 मीटर की उँचाई से फेका जाए त तो तीसरे टपे के बाद उसकी उँचाई ग्याद कीजिए बहुत ही अच्छा कोशन है और इस कोशन को हम दो मैथर्ड से समझेंगे देखेंगे मैथर्ड पहला क्या कह रहा है एक 32 मीटर की उँचाई की छत है वहां से एक गेंद फैकी गई है पर तेक बार में 3 बटे 4 उ फर्ष्ट टपे के बाद उँचाई तो यहां से देखेंगे फर्ष्ट टपे के बाद उँचाई तो 32 मीटर की उँचाई से गिराई गई है कितना जाती है 3 बटे 4 तो यहां से देखेंगे 4 का भाग देंगे 4 बटे 8 तिया 24 तो पहले टपे के बाद गेंद कितना जाएगी 24 मीटर की उंचाई पर जाएगी अब देखेंगे दोबारा से हम उसको 24 मीटर से गिनाएगे तो आप से कहा है सेकेंड टप्पे के बाद कितना जाएगी तो यहां से देखेंगे 24 गुणा 3 बटे 4 तो देखेंगे 6 तिया 18 कितना हो जाएगा 18 मीटर जाएगी सेकेंड टप्पे के बाद 18 मीटर अब देखेंगे थर्ड टप्पे के बाद क्या हो जाएगी तो थर्ड टप्पे के बाद देखेंगे 18 गुणा 3 बटे 4 तो दो से कार देखेंगे 2 दुनी 4 9 दुनी 18 अब देखेंगे इस question का second method, second method क्या कहता है ध्यान से देखेंगे, इसका एक फार्गूला ररने कर लीजिए, देखेंगे यहां से एन वे टपे के बाद उचाई, एक आपको फार्मूला याद कर लेना है, एन वे टपे के बाद उचाई का फार्मूला हो जाएगा, एच गुणा, ए बटा बी की पावर, एन अब देखेंगे एच क्या है आपका, जिस उचाई से गिराया जाए, तो उचाई कितने से गिरायी जा रहा है, 32 मीटर से, ए बटा बी क्या कहलाएगा, कितना उपर जाएगी, एन क्या है, कितने टपे के बाद पूछा गया है, तो द देखेंगे, एक, दो, और तीन टपे के बाद पूछा है, तो अब देखो, यहां से कार देंगे, चार चोको, सोला, सोला दूनी बट तिस, दो से कार देंगे, दो दूनी, चार, तीन तरह का नौती है, 27 का अधा, कितना हो जाएगा, 13 सही, एक बटे, दो मीटर, तो आपका देखो, दोनो मैथर से कोशन लग गया, उमीद है, चलिए, अगला कोशन देखते हैं, अच्छा कोशन है, कोई गेंद अपनी उचाल में, जितनी उचाई से गिरती है, उसकी दो बटे, तीन, ऊपर तक उड़ सकती है, यदि उस गेंद को 36 मीटर की उचाई से फेका जाए, तो तीसरे उचाल के बद उसकी जो है, उचाई ग्याद कीजिए, तो आप इसको दोनो मैथर से लगा सकते हैं, आप इसको लगाएंगे, फार्मूले मैथर से, NW टपे के बद उचाई, यहां से देखेंगे, NW टपे के बद उचाई, इसका भी अभी हमने फार्मूला बता अब देखो कितने मीटर की उंचाई सी गिराना है 36 मीटर की उंचाई सी गिराना है और कितना अठेगी 2 वड्टा 3 और कितनी बार की वाद पूंचार 3 वार के बाद तो यहां से देखेंगे यह हमने बना दिया कितनी बार तीन बार अब देखेंगे तीन तरकर नौ नौ चो को 36 अब देखेंगे 4 दुनिया 8 दुनि 16 दुनि 32 तो ये आ जाएगा 32 बटा 3 आपका अंसर इसका चाहे तो भाग दे लो तो 10 बार जाएगा 10 सही 2 बटे 3 मीट्यार आपका आंसर ठीक है नूट कर लेंगे सब लोगे टाइप दसमा देखते हैं बहुत ही अच्छा कोशन है क्या कह रहा है कि एक आदिमी ने एक नौकर को इस सर्थ पर रखा कि वह उसे 80 रुपए और एक जोड़ी जीन्स एक वर्सी की सेवा के बाद देगा उस आदिमी ने केवल 9 महीने जीन्स की कीमत क्या है बहुत ही अच्छा कोशन है ध्यान से देखेंगे कि एक आदिमी जो है एक साल में उसको 80 रुपए मिलना था और क्या मिलना था एक जोड़ी जीन से मिलना था अगर वह कितने माही की सेवा देता एक साल सेवा देता यानि 12 माही की सेवा देता ध्यान स देखेंगे उसने 55 रुपय प्राप्त किये हैं और एक जोड़ी जीन से प्राप्त कर लिया है. सेवा कितने महने दी गई है? नौ माह की सेवा दी है उसने. देखेंगे इसको बना लेंगे समीकण नमबर पहला, इसको बना लेंगे समीकण दूसरा, दोनों को सॉल्व कर इहां तो यह झीन से जीन साबका कटद्वा की कहाए गाइगा यां सी घटाएगे दस में से 5 गया तो 5 आठ में से 6 गया तो 2 ओर यहां कितना आ जाएगा तीन माह internet माहा आ जाएगा 25 यह तो एक माहा का माहा आ जाएगा 25 बटा सिद्वाट unfolding टीन आ जाएगा इसको आप बराबर 12 गुड़ा 25 बटा 3 अब देखो 3 का भाग 12 में देंगे तो 4 बार में कर जाएगा 25 चोको सब हो जाएगा 80 जाएगा तो घड़ जाएगा तो कितना बचेगा 20 बचेगा यानि जीन से एक जोड़ी जीन से की कीमत कितने रुपाई है 20 रुपाई है चलिए देखेंगे अच्छा कोशन है एक ब्यक्ती ने एक सेवक को इस सर्थ पर रखा की वह उसे एक वर्सिकी सेवा के पस्चात 90 रुपाई और एक पगड़ी देगा उस ब्यक्ती ने केवल नौ महीने काम किया 65 रुपाई तथा एक पगड़ी प्राप्त की तो बताईए उस पगड़ी की कीमत क्या है बहुत ही अच्छा कोशन है और इस कोशन को आपको ध्यान से देखना है ध्यान से देखना है कि एक बेक्ती है जिसने क्या किया है देखेंगे एक बेक्ती है जिसने काम किया है 90 रुपए प्राप्त होंगे उसे और 1 प्लस पगडी मिलेगी नब्बे रुपय प्राप्त होंगे और पगडी मिलेगी जब वह कितने माह की सेवा देगा 12 माह की सेवा देगा अब देखेंगे उसको 65 रुपय प्राप्त हुए है और एक पगडी प्राप्त हुई है जब उसने सेवा कितने माह की दी है 9 माह की दी है तो इसको बना लेंगे हम समीकड़ नमबर पहला इसको बना लेंगे समीकड़ नमबर दूसरा और दोनों को solve कर देंगे और घटाने पनीची की संख्या की चिन्ह बदल जाते हैं तो ये कर जाएगा यहां से आ जाएगा 5 और यहां आ जाएगा 2 और यहां जाएगा 3 माह तो एक माह का मान कितना आ जाएगा एक माह का मान आ जाएगा आपका 25 बटा 3 आप समीकड़ा फस्ट में रख देंगे तो यहां से देखो 90 रुपए प्लस आपका आ जाएगा पगड़ी बराबर 12 गुड़ा 25 बटा 3 तो यहां से देखेंगे तीन चोको 12 पच्चिस चोको 190 घटा देंगे तो पगड़ी की कीमत आपकी आ जाएगी 10 रुपए पगड़ी कीमत आ जाएगी 10 रुपए उमीद है आपको यह कोश्चन समझ में आ गया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें सस् आपाँ